Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए general awareness के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इस वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक देख लें। और यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया दोस्तों तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको एग्जाम से रिलेटेड डेली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें, हौसला बढ़ाएं, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी की हेल्प हो सके। चलिए तो फिर दोस्तों फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूनिसेफ की रिपोर्ट के मुताबिक किस देश में पैदा होना सबसे खतरनाक माना जाता है? तो यूनिसेफ की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में पैदा होना सबसे खतरनाक माना गया है। ठीक है, देखिए फरवरी 2018 में एक यूनिसेफ की रिपोर्ट जारी की गई थी और इसमें दुनिया में सबसे ज़्यादा खतरनाक नवजात जो मृत्यु दर है वो पाकिस्तान में है। और इस रिपोर्ट में मुख्य रूप से जीवन के पहले 28 दिनों के दौरान जो है दोस्तों नवजात शिशुओं की मृत्यु दर की जाँच की गई, तो पाकिस्तान में जो है सबसे खतरनाक देश है माना गया, सबसे डेंजरस कंट्री पाकिस्तान, यानी इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है, पहली मेट्रो ट्रेन की शुरुआत कहाँ की गई थी? दोस्तों पहली मेट्रो ट्रेन की शुरुआत की गई थी कोलकाता में। ठीक है, पश्चिम बंगाल की कैपिटल कोलकाता में। आपको बता दें दोस्तों कोलकाता में पहली मेट्रो ट्रेन शुरू की गई थी। कब की गई थी ये याद रखिएगा, इसका सन याद रखिएगा, ईयर। कोलकाता मेट्रो उन्नीस सौ चौरासी से वाणिज्यिक सेवाओं के लिए खोलने वाला भारत का पहला मेट्रो स्टेशन जो बन गया था। ठीक है, तो आप याद रखिएगा। और दोस्तों अभी वर्तमान में जो भारतीय रेलवे का सत्रह जोन है वर्तमान, ठीक, कितने जोन है वर्तमान में? सत्रह जोन है, तो आप याद रखिएगा। पहली मेट्रो ट्रेन की शुरुआत की गई थी पश्चिम बंगाल की कैपिटल कोलकाता में 1984 में। ठीक है, चलिए हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेलवे कब से ट्रेनों पर इंटरनेट सेवा प्रदान करता है? तो ये प्रदान करता है दोस्तों एक मई 2003 से, यानी कि इसका ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, भारतीय रेलवे की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि एक मई 2003 से ट्रेनों में इंटरनेट सेवा प्रदान करने के लिए दुनिया का पहला रेलवे बन गया, तो ये 2003 से शुरू की गई थी। अगला क्वेश्चन है, 2018 अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस की थीम क्या थी? इसकी थीम क्या थी? यदि आप दोस्तों इस वीडियो में हमारे साथ आप सॉल्व भी कर सकते हैं और लास्ट में अपना कमेंट, अपना स्कोर भी आप सबमिट कर सकते हैं। ठीक है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सामाजिक और आर्थिक उन्नति के लिए श्रमिकों को एकजुट करना। ठीक है, ये थी। और एक मई को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? एक मई को प्रतिवर्ष अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस एक मई को मनाया जाता है। इसकी थीम क्या थी दो हज़ार अठारह की? सामाजिक और आर्थिक उन्नति के लिए श्रमिकों को एकजुट करना। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय नौसेना ने नवंबर 2013 में अपना पहला एडवांस लाइट हेलीकॉप्टर स्क्वाड्रन शुरू किया। उस हेलीकॉप्टर का आपको नाम बताना है। तो इसका नाम है दोस्तों ध्रुव है, यानी कि इसका ऑप्शन भी करेक्ट है। ठीक है, देखिए 12 नवंबर को तेरह दो हज़ार तेरह में भारतीय नौसेना ने दक्षिणी कमांड में कोच्चि केरल में पहला advance light weight helicopter squadron शुरू किया था। और यह ध्रुव हेलीकॉप्टरों का एक विशेष समूह जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड बेंगलोर द्वारा इसको डिजाइन किया गया था। ठीक है, इसका नाम क्या है? ध्रुव, आपको याद रखना है।
फिर हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है, एनजीटी का फुल फॉर्म क्या है? एनजीटी का फुल फॉर्म आपको बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, यानी कि इसका ऑप्शन है करेक्ट है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ठीक है। देखिए दोस्तों, एनजीटी अधिनियम के तहत अठारह अक्टूबर 2010 को एनजीटी की स्थापना की गई थी। कब की गई थी स्थापना, इसकी कब हुआ था, फॉर्मेशन कब हुआ था? अठारह अक्टूबर 2010 में एनजीटी की स्थापना हुई थी, ठीक है। तो आप याद रखिएगा। आपको बता दें कि पर्यावरणीय विवादों को संभालने के लिए बनाई गई एक विशेष निकाय है, तो ये आपको याद रखना है। एनजीटी का फुल फॉर्म है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। एनआईएस का पूर्ण रूप क्या है? एनआईएस का फुल फॉर्म क्या है? फुल फॉर्म से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा आता है। नेशनल इम्यूनिटेशन सर्वे, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा, नेशनल इम्यूनिटेशन सर्वे, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गई है, इन्विटेशन नहीं है, इम्यूनिटेशन है, ठीक है, इम्यूनिटेशन सर्वे है, तो आप याद रखिएगा, यानी राष्ट्रीय टीकाकरण सर्वेक्षण, ठीक है, हिंदी में राष्ट्रीय टीकाकरण सर्वेक्षण। तो यहाँ पे दोस्तों टाइपिंग मिस्टेक, आप इसको इन्विटेशन नहीं पढ़ना है, ये है नेशनल इम्यूनिटेशन सर्वे, यानी कि राष्ट्रीय टीकाकरण सर्वेक्षण, ठीक है। ये 1994 में शुरू हुआ था। और तो ये आपको याद रखना है कि उन्नीस इससे जो है दोस्तों 19 महीने से 35 महीने की उम्र तक के बच्चों को टीकाकरण कवरेज करने के बारे में इसकी जानकारी एकत्र की जाती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इकहत्तरवें कान फिल्म समारोह में किस फिल्म ने सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार का पाल्म डी ओर जीता है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी शॉप लिफ्टर्स, ठीक है। देखिए दोस्तों, इकहत्तरवें कान फिल्म समारोह में ये जापानी पारिवारिक फिल्म है ये, इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म का प्रतिष्ठित पुरस्कार पाल्म डी ओर मिला था शॉप लिफ्टर्स को, ठीक है। जापानी निर्देशक जो थे हीरो कजू कोरे एडा ने मैनबिकी काजोक, जो कि इसको शॉप लिफ्टर्स कहते हैं इंग्लिश में, मैनबिकी काजुको के लिए पुरस्कार जीता है, ठीक है। कान फिल्म समारोह में सर्वश्रेष्ठ फिल्म पुरस्कार किसने जीता है? पाल्म डी और जापानी फिल्म है शॉपलिफ्टर्स, ठीक है, फैमिली मूवी है। फिर हमारा दोस्तों अगला क्वेश्चन आ जाएगा, मिस्र के राष्ट्रपति के रूप में किसने शपथ ली है? तो मिस्र के राष्ट्रपति Abdel Fattah al Sisi, option C correct हो जाएगा, ठीक है, अब्देल फतेह अल सीसी। अगला क्वेश्चन दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण है, निम्नलिखित में से किस राज्य में शून्य आधारित प्राकृतिक खेती स्केल आउट योजना शुरू की गई है? ठीक है दोस्तों, आंध्र प्रदेश में, ठीक है, ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश में। देखिए दोस्तों, आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने एक जून 2018 को शून्य आधारित प्राकृतिक खेती स्केल आउट योजना शुरू की है। इस योजना की जो औपचारिक घोषणा आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री एन चंद्रबाबू नायडू ने की थी। इस योजना का लक्ष्य क्या है? 2024 तक लगभग 6 मिलियन किसानों को लाभान्वित करना। तो आंध्रा के सीएम कौन है? एन चंद्रबाबू नायडू। तो आप याद रखिएगा, शून्य आधारित प्राकृतिक खेती खेती स्केल आउट योजना किसने शुरू की? आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने। अगला क्वेश्चन बार बार पूछा गया एग्जाम में, अभी रेलवे एग्जाम में पूछा गया था, माई एक्सपेरिमेंट्स विद ट्रूथ पुस्तक के लेखक कौन है? तो माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ पुस्तक के पुस्तक के लेखक है दोस्तों महात्मा गांधी, ठीक है। ये दोस्तों ये उनकी आत्मकथा है, ठीक है, ये उनकी आत्मकथा है महात्मा गांधी जी की, माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, तो ये आप याद रखिएगा।
फिर अगला क्वेश्चन, देश का पहला राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय यानी नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी कहाँ स्थापित किया गया है? ये दोस्तों वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि आपको पता है तो आप बता सकते हैं। तो ये दोस्तों मणिपुर में स्थापित है, ठीक है। देखिए दोस्तों, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने मणिपुर में देश के पहले नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का इसमें मंजूरी मिल गई थी और इसमें जो है यहाँ पे मंजूरी दे दी गई मणिपुर में, ठीक है। Option C, national sports university यानी राष्ट्रीय खेल विश्वविद्यालय मणिपुर में स्थापित किया गया। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ये क्वेश्चन एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। वर्ष 2017-18 के लिए वर्ष सी एट अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर किसे चुना गया है? ठीक है, सी एट इंटरनेशनल क्रिकेटर किसे चुना गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विराट कोहली को। ठीक है, देखिए दोस्तों, भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान विराट कोहली को 2017-18 के लिए वर्ष का सी एट इंटरनेशनल क्रिकेटर चुना गया है। और ये दोस्तों तीसरी बार है जब उन्होंने ये पुरस्कार हासिल किया है। और आपको बता दें कि इससे पहले उनको 2011-12 और 2013-14 में पुरस्कार मिल चुका है। ठीक है, तो यानी कि इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा विराट कोहली। 2017-18 के लिए वर्ष का सी एट इंटरनेशनल क्रिकेटर किसे चुना गया है? कैप्टन विराट कोहली को। ज्वाला गुट्टा किस खेल से संबंधित है? आपको बताना है कि ज्वाला गुट्टा का संबंध किस खेल से है। इनको बता दें दोस्तों कि अभी हाल में इन्हें भारत के खेल प्राधिकरण के प्रबंधक निकाय के मेंबर के रूप में इनको अपॉइंट किया गया था। तो ज्वाला गुट्टा संबंधित है बैडमिंटन से, ठीक है, बैडमिंटन, ऑप्शन सी। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, किस ग्रह में सत्ताईस उपग्रह हैं? किस ग्रह में सत्ताईस उपग्रह हैं? तो अरुण उपग्रह में दोस्तों सत्ताईस उपग्रह हैं, ठीक है, अरुण के सत्ताईस उपग्रह हैं। तो आपको याद रखना है अरुण सूर्य से सातवां ग्रह है, ठीक है, तो ये बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, भारत के पहले और सबसे तेज मल्टी पेटाफ्लॉप सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? तो ये दोस्तों बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। भारत का पहला और सबसे तेज मल्टी पेटाफ्लॉप सुपर कंप्यूटर का नाम है प्रत्यूष, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री जो हैं हर्षवर्धन जी ने, इन्होंने पुणे में देश का सबसे तेज और पहले मल्टी पेटा पेटाफ्लॉप सुपर कंप्यूटर को समर्पित किया है और यह मौसम और जलवायु के पूर्वानुमान में जो है सुधार के लिए सुविधा करेगा, ठीक है। तो भारत का पहला और सबसे तेज मल्टी पेटाफ्लॉप सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है? प्रत्यूष। ये आप जरूर याद रखिएगा, आपके आगामी एग्जाम से जरूर पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने किन्हें अपना पहला चीफ फाइनेंस ऑफिसर नियुक्त किया है? यानी CFO, chief finance officer, RBI ने अपना पहला चीफ फाइनेंस ऑफिसर किसको नियुक्त किया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सुधा बालकृष्णन को, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है, अभी हाल में बने, आपको पता होगा यदि आपने वीडियोस देखी होगी हमारी, मैंने करंट अफेयर्स वीडियो में डेली बताता हूँ। तो आरबीआई के अभी हाल में जो नए गवर्नर बन गए वो बन गए शक्तिकांत दास। कौन बन गए? शक्तिकांत दास बन गए। इससे पहले कौन थे? उर्जित पटेल थे, जिन्होंने अपने पद से स्वयं इस्तीफा दे दिया, ठीक है। तो आरबीआई ने अपना पहला चीफ फाइनेंस ऑफिसर नियुक्त किया सुधा बालकृष्णन को, यह पॉइंट याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर हमारा तो ये थे दोस्तों general awareness के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। I hope आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल होगा। तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट करें, हौसला बढ़ाएं। इस वीडियो को अपने सभी मित्रों के साथ शेयर कर दें जो भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। और दोस्तों आप यदि डेली करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस नहीं देखते हैं तो आप हमारे चैनल में डेली मॉर्निंग में पाँच बजे करेन्ट अफेयर्स की वीडियो जरूर देखा करें। हर एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। आजकल जितने भी एग्जाम होते हैं उसमें करेन्ट अफेयर्स का वेटेज बहुत ज़्यादा रहता है, स्कोरिंग रहता है, ये जो टॉपिक भी है स्कोरिंग भी रहता है, ठीक। उसके अलावा चैनल प्लेलिस्ट में जाकर आप ढेर सारी वीडियोज़ करेन्ट अफेयर्स और जितने भी SSC, RAILWAY, POLICE exam, super TT, जितने भी एग्जाम के लिए आप हमारे चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं। आपके आगामी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है दोस्तों। और अब हम दोस्तों आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमें Facebook page पर follow कर लीजिए, वहाँ पे दोस्तों मैं आपको हैंड रिटन नोट शेयर करता हूँ। तो आपको टेलीग्राम जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं हमारे, आप इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में आप क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो वीडियो को ऐसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर बताएं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। ऑल द बेस्ट, जय हिंद, जय भारत।